नमस्कार, आज की NAGPUR_HULCHUL में मैं ऐश्वर्या शिंदे आपका स्वागत करती हूँ। आइए नजर डालते हैं नागपुर की विविध हलचल पर। डेंगू की रोकथाम के उपायों के तौर पर नागपुर महानगर पालिका द्वारा शहर में जोनल सर्वे का कार्य किया जा रहा है। सोमवार को शहर के 4651 घरों का सर्वेक्षण किया गया। डेंगू रोकथाम मिशन के तहत मनपा की स्वास्थ्य टीम द्वारा डेंगू पीड़ितों के आवास के आसपास के क्षेत्र में सर्वे कर आवश्यक कदम उठाए जा रहे हैं। ये जानकारी मलेरिया एवं हाथी रोग अधिकारी डॉक्टर जैस्मिन मुलानी ने दी। सोमवार को जोनल टीम ने 4651 घरों का सर्वे किया। इनमें से 132 घरों में डेंगू के लार्वा पाया गया, साथ ही बुखार के 6 मरीज मिले। मनपा की टीम ने 46 कूलर खाली किए। सात सौ तिरसठ कूलरों में 1% टेमीफोल घोल डाला गया और एक हजार अट्ठानवे कूलरों में 2% डिफ्लुबेंजुरम गोलियां डाली गई। गप्पी मछली को 65 कूलर में फेंक दिया गया। डेंगू रोकथाम कार्यक्रम के तहत प्रत्येक नागरिक को इस बात का ध्यान रखना चाहिए कि उनके घर या क्षेत्र में कहीं भी मच्छर ना पनपे। डेंगू से संबंधित कोई भी हल्के लक्षण पाए जाने पर तुरंत डॉक्टर से सलाह लेनी चाहिए। इस आशय का आह्वान मनपा के स्वास्थ्य विभाग के अधिकारियों ने किया है। राज्य में सत्ता परिवर्तन के बाद उप मुख्यमंत्री देवेंद्र फडणवीस के पहली बार अपने गृह नगर आगमन पर शहर व जिला भाजपा की ओर से उनका जंगी स्वागत किया जा रहा है। शहर अध्यक्ष प्रवीण दटके और जिलाध्यक्ष अरविंद गजभिये ने पार्टी के सभी विभागों के पदाधिकारियों व कार्यकर्ताओं से हवाई अड्डे पर बड़ी संख्या में पहुंचने की अपील की है। फडणवीस आज सुबह नागपुर में पहुंचे हैं। कार्यकर्ताओं ने ढोल ताशे, गुलाल, फूलों की वर्षा के साथ उनका स्वागत किया। हवाई अड्डे से आगमन के बाद फडणवीस ने हेडगेवार चौक स्थित स्मारक पर पुष्पांजलि अर्पित की। उसके बाद पदाधिकारियों तथा कार्यकर्ताओं द्वारा त्रिकोणी पार्क रामदास पेठ तक स्कूटर तथा कार रैली निकाली गई। मार्ग में आने वाले छत्रपति चौक, प्रताप नगर चौक, लक्ष्मी भवन चौक पर कार्यकर्ताओं द्वारा फडणवीस का सत्कार किया गया। रैली में जिले के सभी विधायक, पूर्व विधायक, पदाधिकारी व कार्यकर्तागण भारी संख्या में शामिल हुए हैं। जिला परिषद के मौजूदा अध्यक्ष उपाध्यक्ष का ढाई वर्ष का कार्यकाल 17 जुलाई को खत्म हो रहा है। उसके बाद ढाई वर्ष के लिए दूसरे अध्यक्ष उपाध्यक्ष को कुर्सी मिलेगी, लेकिन किस वर्ग का अध्यक्ष होगा इसका रोस्टर अब तक नहीं निकला है। इस वजह से भ्रम की स्थिति बनी हुई है। मौजूदा अध्यक्ष के पास अब केवल 12 दिन ही शेष रह गए हैं। तब तक रोस्टर की घोषणा नहीं हुई तो प्रशासक के रूप में सीईओ को जिम्मेदारी सौंपे जाने की भी चर्चा है। पहले अध्यक्ष सहित सभी पदाधिकारियों का कार्यकाल 5 वर्ष का हुआ करता था, लेकिन राज्य सरकार ने कानून बनाकर इसे 2.5 वर्ष का कर दिया है। हर 2.5 वर्ष में पदाधिकारी बदल जाते हैं। इसके लिए आरक्षण का रोस्टर निकाला जाता है। मौजूदा अध्यक्ष एसटी कोटे से है और अगला रोस्टर ओपन या एसटी वर्ग का निकलने की संभावना है, लेकिन रोस्टर कब निकलेगा ये बताने वाला भी कोई नहीं है। इसके चलते जिला परिषद के कयासों का दौर चल रहा है। राज्य की महाविकास आघाड़ी सरकार के अचानक ही बदल जाने से जिला परिषद अध्यक्ष रोस्टर के और लेट होने की चर्चा है। कुछ सदस्य तो अपनी ही तत्कालीन सरकार महाविकास आघाड़ी को इसके लिए दोषी मान रहे हैं।
भाजपा की बर्खास्त प्रवक्ता नुपुर शर्मा की पोस्ट को लेकर पूरे देश भर में तनाव फैला हुआ है। ऐसे में सिटी के एक युवक ने भी नुपुर शर्मा के समर्थन में social मीडिया पर पोस्ट कर दी। तब से उसे मारने की धमकी मिल रही है और पूरा परिवार दहशत में है। ये परिवार इतना डरा हुआ है कि पिछले 20 दिनों से अपना घर छोड़कर Maharashtra के बाहर रह रहा है। पुलिस ने प्रकरण को गंभीरता से लिया और परिवार को सुरक्षा प्रदान की। दोनों पक्षों को बुलाकर समझाया गया। इस वजह से शहर में उदयपुर और अमरावती जैसी घटना नहीं हुई। बाईस वर्षीय युवक शिक्षारत है, परिवार व्यवसाय करता है। 14 जून की रात युवक ने Instagram पर नुपुर शर्मा के समर्थन में एक पोस्ट डाल दी। कुछ मिनट बाद ही उसे जान से मारने की धमकियां मिलने लगी। एक के बाद एक धमकी भरे मैसेज आने से वो घबरा गया और दिन निकलते ही नंदनवन थाने पहुंचकर शिकायत की। पूरा परिवार दहशत में था। ऐसे में दो दिन बाद उनके घर पर करीब 100 लोगों ने हल्ला बोल दिया। परिवार को पहले ही ऐसा कुछ होने का अंदेशा था, इसलिए सभी घर बंद करके एक होटल में छिप गए। राज्य भर में स्थानीय निकायों के चुनाव लंबित होने पर सुप्रीम कोर्ट द्वारा फटकार लगते ही राज्य चुनाव आयोग ने चुनावी प्रक्रिया को आगे बढ़ाया। आलम ये रहा कि तीन सदस्यीय प्रभाग रचना के अनुसार न केवल प्रभागों की रचना तय हुई, बल्कि आरक्षण भी तय किया गया। इसके बाद अंतिम प्रक्रिया में प्रभागों के अनुसार मतदाता सूची भी निश्चित हुई है। अब केवल अंतिम मतदाता सूची की घोषणा सप्ताह के अंत तक करना है, किंतु राज्य में हुए सत्ता परिवर्तन के दो दिनों बाद ही भाजपा ने पुणे और पिंपरी चिंचवड़ महानगर पालिकाओं के लिए प्रभाग पद्धति बदलने का राग आलापना शुरू कर दिया, जिससे NAGPUR महानगर पालिका के लिए भी प्रभाग रचना में परिवर्तन होने की संभावना सूत्रों ने दी। बताया जाता है कि 2014 से 2019 के दौरान जिस तरह की प्रभाग रचना थी, उसी आधार पर नए चुनाव कराने के संकेत भाजपा द्वारा दिए जा रहे हैं। राज्य चुनाव आयोग का भी मानना है कि तीन सदस्यीय प्रभाग हो या चार सदस्यीय, इसे निर्धारित करने का अधिकार राज्य सरकार के है। राष्ट्रसंत तुकड़ोजी महाराज NAGPUR विश्वविद्यालय से संलग्नित 503 कॉलेजों में से एक चौथाई यानी करीब 123 के पास खुद की इमारत नहीं है। इन कॉलेजों ने किराए से इमारत ले रखी है। कुछ तो वर्षों से किराए की इमारतों में ही चल रहे हैं। कुछ कॉलेजों को बाकायदा अनुदान भी प्राप्त है। साधन सुविधाओं के अभाव के बाद भी विश्वविद्यालय की स्थानीय जांच समिति द्वारा हर वर्ष संलग्नता प्रदान कर दी जाती है। पिछले दिनों खामला के श्री राधे विश्वविद्यालय को लेकर जमकर बवाल मचा। दरअसल संस्था ने कॉलेज का जो पता दिया है वहाँ वो नहीं है। खामला चौक पर जुपिटर जूनियर कॉलेज के दो कमरों में कॉलेज चलाया जा रहा है। इस तरह के अनेक कॉलेजों के बारे में जानकारी सामने आई है। जो 125 कॉलेज किराए की इमारतों में चल रहे हैं, उनके पास आवश्यक साधन सुविधाओं का अभाव है। साइंस फैकल्टी के कॉलेज होने के बाद भी प्रयोगशाला नहीं है। कुछ संस्थानों के वेबसाइट पर एड्रेस गलत दे रखा है। इन कॉलेजों में छात्र प्रवेश तो लेते हैं, लेकिन वर्ष भर में गिनती की क्लासेस लगती है। इसकी मुख्य वजह कॉलेजों में प्राध्यापकों की कमी है। कुछ कॉलेजों में दो से तीन नॉन टीचिंग स्टाफ ही है।
केंद्र सरकार के निर्देशों के अनुसार मनपा द्वारा प्रतिबंधित प्लास्टिक को लेकर शुरू किए गए अभियान में अब और कड़ा रुख अपनाया जा रहा है। अब प्रत्येक जोन में एनडीएस दस्ते को सक्रिय कर बारीकी से प्रतिष्ठानों की जांच करने की हिदायत जारी की गई है। यही कारण है कि सोमवार को एनडीएस द्वारा हनुमान नगर जोन छोड़कर सभी जोन में कार्रवाई की गई। दस्ते ने 19 प्रतिष्ठानों पर कार्रवाई कर कुल एक लाख रुपए का जुर्माना वसूला, जबकि नवासी किलो प्लास्टिक भी जब्त किया गया। सूत्रों के अनुसार सिटी के सर्वाधिक व्यस्त मार्केट क्षेत्र गांधीबाग और इतवारी पर एनडीएस की कड़ी नजरें लगी हुई है। हालांकि लंबे समय से यहां पर प्रतिबंधित प्लास्टिक के खिलाफ कार्रवाई तो जारी है, फिर भी प्रतिबंधित प्लास्टिक का उपयोग थमने का नाम नहीं ले रहा। बताया जाता है कि गांधीबाग जोन सर्वाधिक टारगेट पर है, जहां न केवल खुदरा व्यापारियों द्वारा प्रतिबंधित प्लास्टिक का उपयोग हो रहा है, बल्कि प्रतिबंधित प्लास्टिक बेचने वाले बड़े व्यापारी भी यहां होने की आशंका है। रविवार को एनडीएस दस्ते ने एक डिस्ट्रीब्यूटर के खिलाफ इसी तरह से कार्रवाई की थी। मनपा द्वारा ऐसे ही बड़े व्यापारियों की खोज की जा रही है, जिससे बाहर से आने वाले प्रतिबंधित प्लास्टिक पर अंकुश लगाया जा सके। रेलवे ने नागपुर मंडल में भले ही ट्रेनों की स्पीड बढ़ाकर 130 से 140 किलोमीटर प्रति घंटा कर दी है, लेकिन हकीकत में इसका लाभ यात्रियों को नहीं मिल पा रहा है। ट्रेनें पूर्व निर्धारित शेड्यूल के अनुसार ही चल रही है। यही नहीं, ट्रेनों के लेट चलने का सिलसिला भी पहले की तरह बरकरार है, जिससे यात्रियों को काफी परेशानी हो रही है। दरअसल रेलवे पहले ट्रेनों को 90 से 100 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से दौड़ा रही थी। सेंट्रल रेलवे और दक्षिण पूर्व मध्य रेलवे के नागपुर डिवीजन में थर्ड लाइन और फोर्थ लाइन का काम तेजी से चला है। अधिकांश काम पूरे हो जाने के बाद रेल अधिकारियों ने दो महीने पहले औपचारिक रूप से ट्रेनों की स्पीड बढ़ाने का ऐलान कर दिया। लोको पायलट और परिचालन से जुड़े सभी अधिकारियों और कर्मचारियों को भी बढ़ी हुई स्पीड पर ट्रेनों को चलाने के निर्देश दे दिए गए थे। ट्रेनों की रफ्तार बढ़ने के बाद लोगों को उम्मीद थी कि गंतव्य तक पहुंचने के समय में कमी आएगी, परंतु जमीनी स्तर पर ऐसा कुछ भी बदलाव नजर नहीं आया है। सभी ट्रेनें पूर्व निर्धारित समय सारिणी के अनुसार चल रही है। नागपुर महानगर पालिका क्षेत्र के टीकाकरण केंद्रों पर प्रतिदिन टीकाकरण किया जा रहा है। इसलिए मनपा के सभी टीकाकरण केंद्रों पर आज केवल कोविशील्ड का टीका उपलब्ध होगा। टीका दोपहर दो बजे तक दिया जाएगा। टीकाकरण के लिए पंजीकरण ऑनलाइन और ऑफलाइन दोनों पद्धतियों से किया जा रहा है। साथ ही निगम के स्वास्थ्य विभाग की ओर से टीकाकरण के लिए जाते समय एक पंजीकृत मोबाइल फोन और पहचान पत्र साथ रखने की अपील की गई है। यातायात पुलिस ने मोटर वाहन अधिनियम के विभिन्न धाराओं के अंतर्गत कुल मिलाकर 2000 वाहन चालकों पर कार्रवाई की और उनसे कुल मिलाकर तीन लाख छियालीस हजार रुपए का जुर्माना वसूला। इसी तरह जुआ अधिनियम के अंतर्गत आठ मामलों में 11 आरोपियों को गिरफ्तार किया गया और उनसे 15 लाख रुपए का सामान जब्त किया गया है। उपरोक्त सभी ऑपरेशन संयुक्त रूप से नागपुर सिटी पुलिस द्वारा किए गए थे। ट्रैफिक विभाग ने यह आह्वान किया है कि नागरिक वाहन चलाते समय वाहन से संबंधित सभी दस्तावेज अपने पास रखें।
जीएसटी काउंसिलिंग द्वारा हाल ही में हुई अपनी मीटिंग में पैक किए अथवा लेबल लगाए गए सभी प्रकार के खाद्य पदार्थों एवं कुछ अन्य वस्तुओं को जीएसटी के दायरे में लाने की सिफारिश पर देश के खाद्यान्न व्यापारियों में बेहद आक्रोश है और काउंसिलिंग के इस कदम को छोटे निर्माताओं एवं व्यापारियों के हितों के खिलाफ करार दिया गया, जिसमें आम सामान की कीमत पर बड़े ब्रांड का कारोबार बढ़ेगा। अब तक ब्रांडेड न होने पर विशेष खाद्य पदार्थों, अनाज आदि को जीएसटी से छूट दी गई थी। काउंसिलिंग के इस निर्णय से प्री पैक, प्री लेबल दही, लस्सी और बटर मिल्क सहित प्री पैकेज्ड और प्री लेबल रिटेल पैक पर भी अब जीएसटी कर लगेगा और देश भर में साढ़े छह हजार से अधिक अनाज मंडियों में खाद्यान्न व्यापारियों के व्यापार में बड़ा अवरोध आएगा। इस विषय पर अनाज व्यापारी वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण एवं केंद्रीय अप्रत्यक्ष कर बोर्ड के अध्यक्ष विवेक जौहरी से मिलेंगे और इस निर्णय पर पुनर्विचार किए जाने का आग्रह करेंगे। इस आशय के विचार कैट के राष्ट्रीय अध्यक्ष बीसी भारतीय एवं राष्ट्रीय महामंत्री प्रवीण खंडेलवाल ने शहर में आयोजित एक प्रेस कॉन्फ्रेंस में व्यक्त किए। महमूदा शिक्षण एवं महिला ग्रामीण विकास बहुउद्देशीय संस्था अंतर्गत central India group of institution Lonara NAGPUR परिसर में कौशल्य विकास प्रशिक्षण लेने वाले छात्रों ने स्वामी विवेकानंद को भावपूर्ण श्रद्धांजलि अर्पित की। इस कार्यक्रम के अध्यक्ष पूर्व कैबिनेट मंत्री Maharashtra शासन डॉक्टर अनीश अहमद तथा डीडीयूजेकेवाई के डायरेक्टर तुषार मेश्राम उपस्थित थे। स्वामी विवेकानंद के प्रतिमा पर माल्यार्पण तथा उनको भावपूर्ण श्रद्धांजलि देकर कार्यक्रम की शुरुआत की गई। डॉक्टर अनीश अहमद ने अपने भाषण में स्वामी विवेकानंद की आदर्शों का पालन करते हुए युवाओं को शरीर, मन तथा आत्मा की मजबूती के लिए रोल मॉडल के रूप में संदर्भित किया। उनकी शिक्षा तथा अपने समय का सदुपयोग कर आदर्शवत जीवन व्यतीत करने के लिए प्रेरित किया। तुषार मेश्राम ने भाषण में स्वामी विवेकानंद को एक महान दूरदर्शी के रूप में पेश किया, जिन्होंने ऊर्जावान युवा लोगों के साथ एक देश के रूप में भारत की कल्पना की और आध्यात्मिक आदर्शों की नींव पर आधारित आधुनिक समाज को आकार देने की बात की। इस कार्यक्रम में डीडीयूजेकेवाई का स्टाफ ईशान पठान, वर्षा पगाड़े, राहुल चौधरी, शमा अंसारी, स्वप्निल शिताने, प्रज्वल भोंगाड़े, आरती कानपटे, आयशा खान तथा छात्र उपस्थित थे। इस कार्यक्रम का संचालन चांदनी राउत तथा आभार प्रदर्शन आशीष कुबड़े ने किया। साधार बहुउद्देशीय संस्था के माध्यम से चलाए जा रहे निःशुल्क ट्यूशन क्लासेस का उद्घाटन विगत दिनों संपन्न हुआ। उल्लेखनीय है कि विगत पाँच वर्षों से कक्षा एक से लेकर दसवीं तक की विद्यार्थियों के लिए शालेय वर्ग महल चिटनवीसपुरा स्थित निमजे भवन में निःशुल्क रूप से चलाए जा रहे हैं। इस छठवें वर्ष के उद्घाटन समारोह की अध्यक्षता प्रोफेसर डॉक्टर ओम प्रकाश मिश्रा ने की। प्रमुख अतिथि के रूप में अंधश्रद्धा निर्मूलन समिति के महासचिव Harish Deshmukh, lodge golden orange के Harshal Vanjari, Niranjan Bisne, India peace centre के आशीष देशपांडे, दिनेश धावने थे।
सामान्य एवं गरीब विद्यार्थियों ने शैक्षणिक ज्ञान के साथ ही क्रीड़ा, चित्रकला, योग इत्यादि की जानकारी के साथ निःशुल्क रूप से ज्ञान प्राप्त करें, यही उद्देश्य इन कक्षाओं का है। ऐसी जानकारी संस्था के अध्यक्ष नरेश निमजे ने दी। संस्था द्वारा शुरू किए गए इस उपक्रम के पीछे झोपड़पट्टी में रहने वाले गरीब बच्चों का वर्तमान सुधार कर भविष्य बनाने की योजना है। वरिष्ठ समाजसेवी उमेश बाबू चौबे ने प्रेरणा से प्रारंभ की गई संस्था में विविध क्षेत्र के शिक्षक व कार्यकर्ता सहयोग देते हैं। प्रत्येक वर्ष विद्यार्थियों को निःशुल्क शालेय सामग्री का वितरण भी कुछ संस्थाओं द्वारा भेंट स्वरूप किया जाता है। वाड़ी नगर परिषद के धम्मकीर्ति नगर महाप्रज्ञा बुद्ध विहार स्थित राजगृह ग्रंथालय में विभिन्न स्पर्धा परीक्षाओं की तैयारी कर रहे छात्रों के लिए रविवार को एक विशेष मार्गदर्शन वर्ग का आयोजन किया गया था। सर्वप्रथम विशेष मार्गदर्शक सर्वोच्च न्यायालय के अधिवक्ता डॉक्टर अनुपम पांडे, प्रियदर्शनी शिक्षा महाविद्यालय के प्रोफेसर सुभाष खाकसे ने संविधान निर्माता डॉक्टर बाबा साहेब आम्बेडकर के प्रतिमा को माल्यार्पण कर अभिवादन किया। ग्रंथालय के अध्यक्ष अशोक वासेकर ने डॉक्टर अनुपम पांडे का पुष्प देकर स्वागत किया। प्रस्तावना में छात्र सुमित मकेश्वर ने बताया कि वाड़ी व आसपास के ग्रामीण क्षेत्र के निवासी 60 छात्र यहाँ यूपीएससी, एमपीएससी व अन्य स्पर्धा परीक्षाओं की तैयारी करते हैं। छात्रा आयशा भोवते ने मार्गदर्शन डॉक्टर अनुपम पांडे के शैक्षणिक विकास व समाज सेवा का परिचय कराया। सचिव राजेंद्र कामले ने बताया कि इस ग्रंथालय से अध्यापन कर अभी तक 25 से अधिक छात्र अनेक सेवाओं में नियुक्त हुए हैं। प्रमुख मार्गदर्शन डॉक्टर अनुपम पांडे ने स्पर्धा परीक्षा का महत्व प्रस्तुत कर भारतीय संविधान व तथागत बुद्ध के विचार को प्रस्तुत किया। समता, स्वतंत्रता, बंधुता, न्याय, प्रगति के अवसर, सामाजिक परिवर्तन, विज्ञान निष्ठा, शिक्षा के अवसर आदि तथागत बुद्ध, छत्रपति शिवाजी महाराज, शाहू महाराज, महात्मा ज्योतिबा फूले के तात्विक विचारों का प्रतिबिंब भारतीय संविधान में नजर आता है। नगरी में पिछले 50 वर्षों से मानव सेवा के लिए कार्यरत वर्धमान स्थानकवासी जैन श्रावक संघ के अंतर्गत जैन दवाखाने में बूस्टर डोज शुरू किया गया है, जिसमें प्रथम दिन 30 लोगों ने लाभ लिया। बूस्टर डोज की कीमत रुपए तीन सौ छियासी है, किंतु आर्थिक दृष्टि से कमजोर लोगों के लिए कुछ दानदाताओं के सहयोग से इसे 50% डिस्काउंट में दिया जा रहा है। इस अवसर पर जैन दवाखाने के संयोजक सुभाष कोटेचा, अक्षय तातेड़, पूजा तातेड़, सालगी झाबक एवं दवाखाने के कर्मचारी उर्मिला सक्सेना, वंदना मुधोलकर, मेघा रामटेके मुख्य रूप से उपस्थित थे। कोटेचा ने कहा कि भविष्य में गरीब, निराधार, निराश्रित, आर्थिक दृष्टि से कमजोर व्यक्तियों के लिए और भी कम में बूस्टर डोज लगाने की हमारी मंशा है। दानदाताओं से भी निवेदन किया है कि ऐसे नेक कार्य में अपना योगदान जरूर दे। जैन दवाखाने के संयोजक सुभाष कोटेचा ने बताया कि नियमित रूप से दवाखाने में मरीजों को कम से कम शुल्क में फिजियोथेरेपी, पैथोलॉजी, सोनोग्राफी, एक्सरे, आंखों की जांच तथा अन्य सभी प्रकार का ट्रीटमेंट किया जाता है। हार्ट के सभी मरीजों के ऑपरेशन निःशुल्क करवाने में सहयोग किया जाता है।
अरविंद इंडो पब्लिक स्कूल में शनिवार को पाटन सावंगी हेटी यातायात मदद केंद्र द्वारा सड़क सुरक्षा पर विशेष कार्यशाला का आयोजन किया गया। कार्यशाला में स्कूल के प्राचार्य राजेंद्र मिश्र, निशा चौहान, सभी शिक्षक और कक्षा पहली से कक्षा दसवीं तक के विद्यार्थी तथा स्कूल बस के चालक एवं पालक गण उपस्थित थे। कार्यक्रम के प्रमुख अतिथि पुलिस निरीक्षक दुबे, सहायक पुलिस निरीक्षक मुसनवार, पुलिस उपनिरीक्षक गौरखेड़े आदि उपस्थित थे। दुबे ने उपस्थित सभी लोगों को यातायात नियमों के बारे में जानकारी दी। लापरवाही से दुर्घटना कैसे होती है, वाहन चलाते समय हेलमेट पहनना क्यों जरूरी है, लाइसेंस के बिना वाहन नहीं चलाना चाहिए, शराब पीकर वाहन नहीं चलाना चाहिए और विद्यार्थियों को विशेष रूप से बताया कि 18 वर्ष से कम उम्र वाले छात्रों को वाहन नहीं चलाना चाहिए। ऐसे कई पहलुओं पर मार्गदर्शन किया गया। पाटन सावंगी मदद केंद्र के पुलिस उपनिरीक्षक गौरखेड़े ने बताया कि सरकार द्वारा लाखों रुपए खर्च कर मार्ग पर यातायात नियमों का पालन करने के लिए होर्डिंग, बैनर, पोस्टर आदि के माध्यम से जनजागृति की जाती है, लेकिन इसके बाद भी लोग यातायात के नियमों को अनदेखा करते हैं, जिससे दुर्घटनाएं होती है। इन सभी विषयों पर उन्होंने छात्रों, शिक्षकों, अभिभावकों व बस चालकों का मार्गदर्शन किया। गोदनी स्थित नवजीवन मतिमंद शाला को नवोदय बिजनेस एसोसिएशन के संस्थापक अध्यक्ष मनोहर लाल आहूजा के नेतृत्व में सदस्यों ने भेंट देकर न केवल उनके साथ खुशियों का आदान प्रदान किया, बल्कि भेंट स्वरूप स्कूल के संचालक बोंद्रे को खाद्य सामग्री भी सौंपी। सभी के साथ बैठकर उनके भविष्य की योजनाओं के संबंध में सविस्तर चर्चा कर आगे भी इसी तरह से हर सहायता करने का वचन दिया। बच्चों को ऑनलाइन पढ़ाई के लिए शिक्षण सामग्री की जरूरत के बारे में बोंद्रे ने जानकारी दी, जिसे अध्यक्ष आहूजा ने जल्द से जल्द पूरा करने का वादा किया। नवोदय बिजनेस एसोसिएशन के सभी सदस्यों को आश्रम में बच्चों के साथ बहुत आनंद आया, सभी ने खुशी जाहिर की। इस अवसर पर मनोहर लाल आहूजा, राजकुमार मोटवानी, अशोक जैन, रमेश साहू, गोपाल मुल्तानी, पवन जैन, लक्ष्मण मेंडारे, हेमंत साहू, अंबादास नायडू, आनंद साखेल, किशोर राठौड़, आयुष राठौड़ जाधव की मौजूदगी रही। महामेट्रो के प्रबंध निदेशक डॉक्टर ब्रजेश दीक्षित की दूरदर्शिता, कुशल प्रबंधन और सटीक मार्गदर्शन में महामेट्रो रिकॉर्ड दर रिकॉर्ड स्थापित करती जा रही है। महामेट्रो को अपने उत्कृष्ट कार्यों के लिए अब तक मिले पुरस्कारों में एक और वृहद पुरस्कार जुड़ गया है, जिसे महामेट्रो NAGPUR ने अपने कीर्तिमानों में एक और माइलस्टोन हासिल कर लिया है। हाल ही में महामेट्रो की दो महत्वपूर्ण परियोजनाओं को प्रतिष्ठित एशिया और इंडिया बुक ऑफ रिकॉर्ड्स से सम्मानित किया गया है। महामेट्रो की दो परियोजनाओं का सर्वश्रेष्ठ कार्य के लिए पुरस्कार का चयन किया जाना महामेट्रो के उत्कृष्ट कार्यों के लिए इनाम है। महामेट्रो को इससे पहले कई महत्वपूर्ण पुरस्कार और सम्मान मिल चुके हैं। Metro rail single column piers पर हाईवे फ्लाईओवर और उसी स्थान पर मेट्रो रेलवे द्वारा आरंभ में इस कार्य के लिए स्वतंत्र पियर तैयार किए जा रहे हैं। बाद में इसकी समीक्षा करते हुए डबल डेकर वायाडक्ट तैयार करने के लिए महामार्ग उड्डान पुल और मेट्रो रेल का संयुक्तिकरण करने का निर्णय लिया गया। डबल डेकर वायाडक्ट के प्रथम स्तर पर महामार्ग उड्डान पुल और दूसरे लेवल पर मेट्रो रेलवे का संचालन हो रहा है।
मनपा आयुक्त एवं प्रशासक राधाकृष्णन बी द्वारा नागरिकों की मूलभूत शिकायतों के संबंध में दिए गए निर्देशानुसार जिला स्तर पर नागरिक समस्या समाधान केंद्र स्थापित किए गए हैं। पहले ये कोरोना नियंत्रण कक्ष हुआ करते थे। इन केंद्रों को नागरिकों का अच्छा प्रतिसाद मिल रहा है और गुरुवार तक जोनल स्तर पर नागरिक समस्या निवारण केंद्रों में 613 शिकायतें प्राप्त हुई है और अब तक 10 जोन में चार सौ उनतीस शिकायतों का समाधान किया जा चुका है। सीवेज, पानी, स्वच्छता और स्ट्रीट लाइट के बारे में शिकायतें दर्ज करने के लिए एक नागरिक समस्या समाधान केंद्र स्थापित किया गया है। इसका लाभ आज नागरिक उठा रहे हैं। प्रत्येक जोन में नागरिक समस्या समाधान केंद्र सुबह सात बजे से रात आठ बजे तक खुला रहता है और मानसून की शुरुआत के बाद यह सेल 24 घंटे चालू रहेंगे। अब तक लक्ष्मीनगर जोन में प्राप्त उनासी शिकायतों में से इकतालीस, धरमपेठ जोन में अट्ठावन में से इक्यावन, हनुमान नगर जोन में दो सौ चौंतीस में से 200, धंतोली जोन में सड़सठ में से 36 तथा नेहरू नगर जोन में 41 में से 24 शिकायतों का निस्तारण किया जा चुका है। जीतो एपेक्स के व्यक्तियों ने एक इंटरैक्टिव ओरिएंटेशन सेशन के लिए भारत भर के सभी चैप्टर का दौरा करने के अपने अभियान के एक भाग के रूप में नागपुर चैप्टर का दौरा किया। इस बैठक में चैप्टर के विकास, उपक्रम परियोजनाओं, विजन और समुदाय के सशक्तिकरण की दिशा में जीतो के उद्देश्य के कार्यसूची पर विचार विमर्श किया गया। इस बैठक की अध्यक्षता जीतो एपेक्स के president Suresh Mutha, vice president Parasmal Jain, zone के चेयरमैन कांतिलाल ओसवाल, जोन के chief secretary Ajay Mehta, zone के vice chairman Satish Hiren, zone ladies wing की संयोजक संगीता ललवानी और यूथ विंग रोम जोन के संयोजक जिनेश जैन, उसी प्रकार जेएटीएफ और Shraman Arogyam trustee Ajay Sancheti, JATF trustee और chapter chairman Ujjwal Pagariya, JATF trustee Sunil Raisoni, Manish Mehta के साथ chapter chief secretary Sudhir Surana, general secretary Rajan Laddha, vice president Dilip Ranka और राजेश सुराणा, कोषाध्यक्ष जुल्फेश शाह, प्रतीक सरावगी, अश्विन शाह आदि उपस्थित थे। इस कार्यक्रम की शुरुआत नागपुर चैप्टर के चेयरमैन उज्जवल पगरिया के भाषण से हुई।
तो NAGPUR_HULCHUL में आज इतना ही। कल फिर मिलेंगे। देखते रहिए VKB NEWS। नमस्कार।